हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाएंगे कि V कार्विंग कैसे किया जाता है। सपोज हमने इस तरह का कोई डिजाइन सिलेक्ट किया, ठीक है, तो सिलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको फाइल एक्सपोर्ट, फिर इसको ईपीएस फाइल में एक्सपोर्ट कर देंगे। तो सपोज हम V कार्विंग करेंगे तो इसका नाम मैं V कार्विंग दे के सेव कर रहा हूँ। ओके, फिर artcam में जाएंगे और इधर हम देख लेंगे इसका साइज क्या है। देखिए 30 इंच बाय 15 इंच, तो हम विड्थ ले रहा हूँ 36 इंच और हाइट ले रहा हूँ 20 इंच। तो इधर विड्थ 36 ले रहा हूँ और हाइट 20 इंच ले रहा हूँ। फिर मिलीमीटर सिलेक्ट करके ओके कर दिया। फिर देखिए वेक्टर ऑप्शन में जाके इंपोर्ट करके उस V कार्विंग वाला डिजाइन को हम इंपोर्ट कर देंगे। फिर F9 press करके पेज का मिडिल में रखेंगे। अभी क्या करना होगा, टूल पाथ ऑप्शन में जाएंगे और ये जो भी का बीट कार्विंग है इसको सिलेक्ट कर लेंगे। पर इसको सिलेक्ट करने से पहले एक काम करना पड़ता है, वो देखिए जहाँ पे हम V कार्विंग करेंगे हमेशा ये बात ध्यान में रखिएगा कि जितना एरिया होगा बीट उससे थोड़ा बड़ा होना चाहिए। ये देखिए 28 mm मतलब तीस, लगभग 30 mm। तो हम क्या कर सकते हैं, इधर 32 mm का V कार्विंग बीट यूज कर सकते हैं। तो इसको पूरा सिलेक्ट करके टूल पाथ में जाएंगे और इधर से हम कार्विंग टूल में जाके we bit select करेंगे। सपोज हम 32 बीट एम एम का 90 डिग्री we bit select कर लिया और स्टेप डाउन कितना देंगे, 4 एम एम, मतलब हम 4 एम एम स्टेप डाउन देके काम करेंगे। फिर देखिए ये सेंटर लाइन ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। फिर सेटअप मटेरियल हमारा 15-20 एम एम जो चाहे हो सकता है, ठीक है, उस हिसाब से देंगे। फिर हम now option पे क्लिक कर देंगे तो ये हो गया। अभी हम सिमुलेशन पे जाके चेक कर लेंगे। देखिए ये सिमुलेशन पे गया और इधर से हम सिमुलेशन देख पाएंगे, देख लीजिए।
तो जब हम इस तरह का कोई काम करना चाहते हैं, इस तरह से हमें टूल पाथ को बनाना पड़ेगा। फिर इसको सेव करेंगे कैसे, ये जगह पे जाके G code M M tab save कर देंगे, फिर इसको चला दीजिए। और अलाइनमेंट आप ये साइड से सिलेक्ट करके कर सकते हैं, सेंटर से। तो, तो अलाइनमेंट जब हम ये टूल पाथ बना रहे हैं तब आपको सिलेक्शन करके लेना है। सपोज आप लेफ्ट से करना चाहते हैं तो ऐसे लेफ्ट अलाइनमेंट सिलेक्ट रख के फिर कर सकते हैं, और सेंटर से करना चाहते हैं तो पहले ही सेंटर में अलाइनमेंट लेके फिर इस टूल पाथ को बना के आप चला लीजिए। ठीक है, thank you friends, best of luck.